हेलो दोस्तों, NCERT maths class 12th में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो आगे बढ़ते हुए हम लोग प्रश्नावली 1.1 का प्रश्न क्रमांक 2 को सॉल्व करेंगे। ठीक है, इसके पहले हम लोग प्रश्न क्रमांक 1 सॉल्व कर चुके हैं प्रश्नावली 1.1 का। इस वीडियो में हम लोग प्रश्न क्रमांक 2 को सॉल्व करने वाले हैं, तो ध्यान से देखें। देखिए क्वेश्चन क्या दिया गया है, सिद्ध कीजिए कि वास्तविक संख्याओं के समुच्चय आर में आर बराबर A B such that A less than equal to B square, यानी कि ए छोटा है बी से, ए छोटा है बी के स्क्वायर से, ठीक है, द्वारा परिभाषित संबंध आर ना तो स्वतुल्य है, ना सममित है और ना ही संक्रामक है। तो हम लोग इंट्रो वीडियो में देख चुके हैं कि स्वतुल्य, सममित और संक्रामक क्या होता है। इसके बाद हम लोगों ने क्या प्रश्न क्रमांक 1 में भी समझा कि स्वतुल्य, सममित तथा संक्रामक किस प्रकार निकालते हैं, कैसे चेक करते हैं। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में आपको सिद्ध करके बताना है, यानी कि जो आपका आर संबंध दिया गया है वो ना तो स्वतुल्य है और ना ही सममित है और ना ही संक्रामक है, तो आपको सिर्फ सिद्ध करके बताना है। तो यहाँ पर आप कोई भी संख्या उठा लीजिए, रियल नंबर यानी कि वास्तविक संख्याओं के समुच्चय आर से। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में दिया गया है कि वास्तविक संख्या के समुच्चय आर में, तो वास्तविक संख्या में से आप कोई ऐसी संख्या उठा लीजिए और यहाँ पर आप दर्शा दीजिए कि स्वतुल्य नहीं है और ना सममित है और ना संक्रामक है। ठीक है, तो यहाँ पर आप कोई भी एक संख्या ऐसी उठा लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग करते हैं, देखिए यहाँ पर सबसे पहले स्वतुल्य के लिए चेक करते हैं। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन में दिया है तो यहाँ पर लिख लेंगे कि क्वेश्चन में दिया गया है, दिया है आर बराबर ए बी दिया गया है, ए बी दो अवयव दिए गए, such that A less than equal to B square दिया गया है। ठीक है, और वास्तविक सम वास्तविक संख्याओं के समुच्चय आर भी दिया गया है। तो यहाँ पर क्या कैसा लिखेंगे कि वास्तविक संख्याओं का समुच्चय आर है, तो यहाँ पर लिख देंगे वास्तविक संख्याओं का समुच्चय आर है। ठीक है, आर में से हम कोई भी एक संख्या ले लेंगे। ठीक है, आपको यहाँ पर क्या करना पड़ता है, दिखाना पड़ता है। इस प्रकार के क्वेश्चन में दिखाना पड़ता है कि जो हमारा आर संबंध दिया गया है वो ना तो स्वतुल्य है, ना सममित है और ना संक्रामक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले स्वतुल्य के लिए चेक करते हैं। स्वतुल्य, तो स्वतुल्य के लिए यहाँ पर हम कैसा लिखेंगे, देखिए सबसे पहले लिख देना है चूंकि 1/2 ले लेते हैं आर में से, हम लोग क्या करते हैं 1/2 ले लेते हैं आर में से। ठीक है, जो कि आर में बिलोंग्स करते हैं, यानी कि रियल नंबर यानी कि वास्तविक संख्याओं में से। तो यहाँ पर दर्शा देंगे। सबसे पहले स्वतुल्य के लिए क्या करते हैं कि 1/2 और 1/2 ले लेते हैं, वो आर में बिलोंग्स करते हैं। ठीक है, आर में बिलोंग्स करते हैं।
लेकिन यहाँ पर जो कंडीशन दी गई है कि a less than equal to b square होना चाहिए, यदि ये कंडीशन सेटिस्फाई करती है तो हमारा जो फलन होगा यानी कि जो आर संबंध होगा वो स्वतुल्य होगा। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, एक बटे दो लेस देन इक्वल टू एक बटे दो का यहाँ पर स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, एक बटे चार आ जाएगा, जो कि दोनों आपस में बराबर नहीं है। लेस देन तो है, देखिए यहाँ पर लेस देन तो है, ए लेस देन है बी से, तो यहाँ पर एक बटे दो आएंगे, यहाँ पर आएगा एक बटे चार। यदि आप बी का स्क्वायर करोगे यानी कि एक बटे दो का स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा, एक बटे चार आएगा ना। तो एक बटे दो लेस देन एक बटे चार होंगे, जो कि यहाँ पर कंडीशन है जो असत्य होगी यानी कि फॉल्स होगी, ठीक है। तो यहाँ पर सेटिस्फाई नहीं करता है यानी कि बिलोंग्स नहीं करता है। क्यों नहीं करता है, क्योंकि यहाँ पर लिख देंगे क्योंकि एक बटे दो लेस देन इक्वल टू एक बटे दो का स्क्वायर नहीं होता है, नहीं होता है, इस प्रकार लिख सकते हैं, ठीक है। या फिर अपनी भाषा में कुछ भी यहाँ पर लिख सकते हैं कि एक बटे दो नॉट बिलोंग्स टू एक बटे दो का स्क्वायर, इस प्रकार भी आप लिख सकते हो। तो ये हमारा जो आर है यहाँ पर स्वतुल्य नहीं होगा, तो यहाँ पर लिख देंगे कि आर स्वतुल्य नहीं है, आर स्वतुल्य नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रकार लिख देना है आपको कि आर क्या है, स्वतुल्य नहीं है। अब आपको चेक करना है सममित, तो सममित के लिए कैसा करेंगे, देखिए यहाँ पर सममित, तो सममित के लिए ले देखिए यहाँ पर एक और दो ले लेते हैं, वास्तविक संख्याओं के समुच्चय आर से एक और दो ले लेते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे चूंकि एक और दो, एक और दो अवयव हैं जो बिलोंग्स करते हैं आर में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा फिर, एक और दो तो ले लिए, तो एक और दो अवयव आर में बिलोंग्स करते हैं, तो दो और एक भी हैं जो वो आर में बिलोंग्स करने चाहिए, करने चाहिए। तो दो और एक बिलोंग्स करते हैं आर में, लेकिन कंडीशन में क्या दिया गया है कि ए है जो less than equal to b square होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए दो छोटा है एक से, क्या नहीं, एक से तो बड़ा है दो, तो यहाँ पर बिलोंग्स नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कारण भी लिख देना है, यहाँ पर लिखोगे आप क्योंकि एक और दो अवयव हैं जो आर में बिलोंग्स करते हैं। क्यों करते हैं, क्योंकि जो एक होगा वो लेस देन होगा, लेस देन इक्वल टू दो के वर्ग से, ठीक है। तो इस प्रकार लिख देना है। और यहाँ पर बिलोंग्स नहीं करेंगे दो और एक, क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि दो जो है यहाँ पर एक से छोटे नहीं होते हैं, एक का स्क्वायर भी करोगे तो क्या आएगा, एक आएगा, तो दो छोटा है क्या एक से, नहीं, तो ऐसा नहीं हो सकता है, नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पर लिखो दोगे कि क्योंकि दो है जो एक से छोटा नहीं होता है, तो इस प्रकार लिख देना है। तो हमारा जो आर है, आर संबंध है जो क्या होगा, सममित भी नहीं होगा, तो आर यहाँ पर सममित भी नहीं है, आर सममित नहीं है, ठीक है। अब चेक करना है संक्रामक, तो संक्रामक कैसा चेक करते हैं, देखिए यहाँ पर संक्रामक, संक्रामक के लिए क्या करेंगे, दो और तीन ले लेंगे, ठीक है, दो और माइनस तीन ले लेते हैं। दो और माइनस तीन अवयव हैं जो वो आर में बिलोंग्स करते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि दो हैं जो वो छोटे हैं, यानी कि छोटे हैं और बराबर है, यानी कि दो less than equal to minus तीन का स्क्वायर, ठीक है, जो कि क्वेश्चन में दिया गया था A less than equal to B square दिया गया था ना, तो ए की जगह पर ए की वैल्यू रख दी और बी की जगह पर बी की वैल्यू रख दी और स्क्वायर लगा दिया, ठीक है, स्क्वायर यानी कि वर्ग लगा दिया। तो यहाँ पर तीन का वर्ग क्या होगा, तीन का वर्ग होगा नौ, तो दो हैं जो नौ से छोटे हैं, ठीक है, दो से नौ से छोटे हैं ना, तो यहाँ पर बिलोंग्स करेंगे, ठीक है। इसके बाद अब अभी आपने दो माइनस तीन लिए, अब लेते हैं माइनस तीन और एक ले लेते हैं, ठीक है, वो भी अभी अब हैं जो आर में बिलोंग्स करते हैं। क्यों करते हैं, क्योंकि माइनस तीन है जो छोटा है इक्वल है एक से, तो माइनस की संख्या है और यहाँ पर प्लस की संख्या है, एक का स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, एक ही आएगा। तो तीन है जो माइनस के वो एक से छोटे ही होंगे, क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव अंक है, यहाँ पर पॉजिटिव, ठीक है, तो ये क्या होंगे, छोटे ही होंगे, तो ये भी हो सकता है, ठीक है। अब क्या होना चाहिए, यदि ऐसा है तो दो और एक भी आर में बिलोंग्स करने चाहिए। तो यहाँ पर लिखेंगे तो दो और एक आर में बिलोंग्स करने चाहिए, करने चाहिए ना, लेकिन कंडीशन में जो दिया गया है दो हैं जो छोटे और बराबर होना चाहिए एक के वर्ग से, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, एक से तो बड़ा है ना दो, एक से बड़ा है दो, तो यहाँ पर ऐसा नहीं होगा, ठीक है, नहीं होगा। तो यहाँ पर लिख दोगे कि ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है, तो फिर आर क्या होगा, संक्रामक भी नहीं होगा। आया ना समझ में कि आर संक्रामक भी नहीं होगा, नहीं है। अब यहाँ पर फाइनल हम लोग क्या लिख देंगे, अतः आर ना तो स्वतुल्य है, अतः यह सिद्ध हुआ, सिद्ध हुआ कि आर ना तो स्वतुल्य है, आर ना तो स्वतुल्य है और ना सममित है, ना सममित है और ना ही ना ही संक्रामक है, ठीक है। यही आपको दिखाना था क्वेश्चन में, यानी कि दर्शाना था, सिद्ध करना था। तो इस प्रकार आपका एक क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। आशा करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा। यदि आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। तो यहाँ से आप स्क्रीनशॉट लेना प्रारंभ कीजिए। इसके बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद यहाँ पर तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसके बाद हम लोग अगले वीडियो में प्रश्न क्रमांक तीन को सॉल्व करेंगे। Thank you.